इस लेक्चर में ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कोऑपरेशन के बारे में डिस्कस करेंगे। रिसेंटली ये न्यूज में है, क्यों? क्योंकि इसकी मीटिंग हुई है अभी पाकिस्तान की इस्लामाबाद कैपिटल में। वहां पे अफगानिस्तान की सहायता करने के लिए इन्होंने मीटिंग की, क्योंकि आप सबको पता है अफगानिस्तान की जो इकोनॉमी है वो कोलैप्स हो चुकी है, तब से ये तालिबानी रूल आया है। और अगर अफगानिस्तान की जो इकोनॉमी बिगड़ जाएगी तो इसके इफेक्ट सिर्फ अफगानिस्तान पे ही नहीं पड़ेंगे, आसपास के जो वो कंट्री हैं और पे भी, यानी कि ग्लोबल इंपैक्ट होगा इसका, पूरे वर्ल्ड में बहुत सारी कंट्रीज पे प्रभाव पड़ेगा इसका। तो ये समिट इसलिए बुलाया गया, बहुत सारे फॉरेन मिनिस्टर अलग अलग कंट्रीज के यहाँ पे इन्वाइट किए, विदेश मंत्री, चाइना को भी इन्वाइट किया गया है यहाँ पे, यूएस को, अमेरिका को, रशिया को भी इन्वाइट किया गया है यहाँ पे। तो इसके आउटकम क्या निकले इस मीटिंग के? मीटिंग के आउटकम ये निकले, यानी कि रिजल्ट क्या निकला, इन कंट्रीज ने ये एक यहाँ पे प्रॉमिस की, वादा किया कि एक फंड सेटअप किया जाएगा, एक फंड बनाया जाएगा भाई साहब, उसमें मनी इकट्ठा की जाएगी, ह्यूमैनिटेरियन एड दी जाएगी। मान लो कोई कंट्री ह्यूमैनिटेरियन एड मानवता के बेस पे सहायता करना चाहता है तो इस फंड में रुपया दे, ये की जाएगी इस्लामिक डेवलपमेंट बैंक के द्वारा। इस ऑर्गेनाइजेशन का ही एक ये बैंक बना हुआ है, इस्लामिक डेवलपमेंट बैंक, तो इसके द्वारा ये सेटअप किया जाएगा फंड, और इस फंड में जो भी कंट्री देना चाहे दान वो दे सकता है भाई साहब, मानवता के बेस पे कर दो भाई साहब। इस फंड से पैसा किसको दिया जाएगा? अफगानिस्तान को, यानी कि तालु, तालिबान जो रूल है वहां पे रूलर को ये पैसा दिया जाएगा। यानी कि कोई भी कंट्री डायरेक्टली अफगानिस्तान को पैसा नहीं देगी, पहले इस फंड में कंट्रीब्यूट करेगी और फिर इस्लामिक डेवलपमेंट बैंक इस फंड से पैसा देगा अफगानिस्तान को। तो हमारे लिए जानना जरूरी है ये ऑर्गेनाइजेशन क्या है। ये organisation of Islamic cooperation international organisation है, यानी कि अंतरराष्ट्रीय संस्था है ये। 1969 में इसको बनाया गया था। 57 मेंबर स्टेट हैं इसके, सदस्य देश कितने? सत्तावन। ये second largest inter governmental organisation है, यूनाइटेड नेशन के बाद ये सबसे बड़ी दूसरी इंटर गवर्नमेंटल अंतर ये गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है, संस्था है पूरे वर्ल्ड में। ये देखो मुस्लिम वर्ल्ड है जो, यानी कि जो मुस्लिम कंट्री है उनकी कलेक्टिव वॉइस को प्रमोट करने के लिए, यानी कि उनके इंटरेस्ट को सेफगार्ड और प्रोटेक्ट करने के लिए ये ऑर्गेनाइजेशन बनाई गई थी। और इसका एक ये टारगेट है कि पूरे वर्ल्ड में इंटरनेशनल पीस और हारमोनी को प्रमोट करना है, अंतरराष्ट्रीय शांति और मधुर संबंध एक दूसरी कंट्री के बीच में बने रहे, इसको प्रमोट करना इसका काम है। इसका परमानेंट डेलीगेशन एक यूनाइटेड नेशन में भी है और यूरोपियन यूनियन में भी, मतलब जो ओसीआई का एक अफसर रहता है यूनाइटेड नेशन में जो ओसीआई को रिप्रेजेंट करता है, और यूरोपियन यूनियन में भी एक अफसर रहता है इसका। इसका जो हेडक्वार्टर है, मुख्यालय, परमानेंट सेक्रेटेरिएट, वो सऊदी अरबिया में एक जेदा नाम की जगह है, प्लेस, वहां पे है इसका हेडक्वार्टर। इंडिया के लिए क्या सिग्निफिकेंस है OIC का? देखो भाई साहब 57 मेंबर हैं इसके, जिनमें से सऊदी अरबिया भी हैं, ये कुवैत वगैरह ये मेंबर हैं, और ये मेंबर इंडिया के लिए ट्रेड के लिए जरूरी है, एनर्जी नीड के लिए भी, क्योंकि इंडिया यहाँ से क्रूड ऑयल मंगाता है, कच्चा तेल, पेट्रोलियम जिनसे पेट्रोल डीजल बनता है, और इकोनॉमिक ट्रेड भी होती है इन कंट्री से। तो इंडिया के लिए ट्रेड के लिए, व्यापार के लिए जरूरी है ये कंट्रीज।